चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को पापमोचनी एकादशी कहा जाता है। पापमोचनी एकादशी का व्रत जो भक्त पूरे विधि विधान और भक्ति भाव से करते हैं, उनके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है और मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं। इस एकादशी के महत्व को भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया था। पापमोचनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। राजा मांधाता ने एक समय लोमश ऋषि से पूछा कि प्रभु, जो मनुष्य जाने अनजाने पाप कर्म करता है, उससे वह किस प्रकार मुक्त हो सकता है? तब लोमश ऋषि ने राजा मांधाता के इस प्रश्न का जवाब दिया और इस संदर्भ में एक कहानी सुनाई। चैत्ररथ नामक सुन्दर वन में च्यवन ऋषि के पुत्र, जिनका नाम मेघावी था, वह तपस्या में लीन थे। एक दिन मंजुघोषा नाम की एक अप्सरा की नजर तपस्या कर रहे इन ऋषि पर पड़ी और वह इन पर मोहित हो गई। मंजुघोषा ऋषि को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए अनेक प्रकार के यत्न करने लगी। तभी उधर से कामदेव गुजर रहे थे। उनकी नजर अप्सरा पर पड़ी। कामदेव ने देखा कि अप्सरा ऋषि को लुभाने के लिए अनेक प्रकार के यत्न कर रही है और वह अप्सरा के मन की भावना को समझते हुए अप्सरा की ऋषि को रिझाने में सहायता करने लगे और आखिरकार अप्सरा मेघावी ऋषि की तपस्या भंग करने में सफल हो गई और ऋषि काम पीड़ित हो गए। ऋषि शिव की तपस्या को भूलकर काम के वश होकर अप्सरा के साथ रमण करने लगे। कई वर्षों के बाद मेघावी ऋषि को अचानक एहसास हुआ कि वह शिव की तपस्या से विरक्त हो चुके हैं और वह अप्सरा पर बेहद क्रोधित हुए। अप्सरा को अपनी तपस्या भंग करने का दोषी मानकर ऋषि ने अप्सरा को श्राप दे दिया कि तुम पिशाचनी बन जाओ। अप्सरा ऋषि द्वारा श्राप मिलने पर बेहद दुखी हो गई और मेघावी ऋषि के चरणों पर गिर पड़ी और ऋषि से इस श्राप से मुक्ति के लिए प्रार्थना करने लगी। तब मेघावी ऋषि ने अप्सरा को विधि सहित चैत्र कृष्ण एकादशी का व्रत करने के लिए कहा। मेघावी ऋषि ने भी इस एकादशी का व्रत किया, क्योंकि अप्सरा के साथ भोग में निमग्न होने के कारण ऋषि का तेज भी समाप्त हो चुका था और यह व्रत करने पर उनके पाप नष्ट हो गए।
उधर अप्सरा भी इस व्रत के प्रभाव से पिशाच योनि से मुक्त हो गई और फिर से सुंदर रूप प्राप्त करके स्वर्गलोक चली गई। पाप मोचनी एकादशी व्रत की विधि इस प्रकार से है। पाप मोचनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के चतुर्भुज रूप की पूजा करनी चाहिए। व्रती को दशमी तिथि को एक बार सात्विक भोजन करना चाहिए और उसे भोग विलास की भावना को मन से निकालकर भगवान हरि में मन लगाना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातः काल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करें। स्नान करके व्रत का संकल्प करें। संकल्प के उपरांत षोडशोपचार सहित श्री विष्णु की पूजा करें। पूजा करने के पश्चात भगवान के समक्ष बैठकर भगवत कथा का पाठ करें अथवा श्रवण करें। एकादशी तिथि को जागरण करने से कई गुना पुण्य प्राप्त होता है। रात्रि में निराहार रहकर भजन करते हुए जागरण करें। द्वादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान करें। भगवान विष्णु की पूजा करके ब्राह्मणों को भोजन कराएं और यथानुसार दान दक्षिणा देकर उन्हें विदा करें। उसके पश्चात ही स्वयं भोजन ग्रहण करें। इसी तरह की अन्य व्रत कथाएं, उपाय जानने के लिए आप हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।